हेलो फैंट्स आप देखने है टेक्निकल हिंदी ग्रूजी फैंट्स जैसा कि आप सभी को बता है नीट 21 के अप्लिकेशन फॉर्म आ चुके हैं और आपने बिल्लेटिन बगेरा सभी कुछ देख चुके हैं अब मैं आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ कि कैसे आपको फॉर्म नहीं बरा जाएगा टेक है कि gateway फों की रार्ज येट क्या रखे गाई इक वार्वम बरने की फ्लम बरने की जो लजटीट है अपने form को भी भर सकते हैं धेन उसके बाद आप नीड.nd.nice.in की website पर आते हैं धेन आपको यहाँ पर Fil Registration Form पर क्लिक करना है इस पर जब आप क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपको new registration पर क्लिक करना है then उसके बाद आपको यहां पर registration करना है फिर application form भरना है फिर आपको upload image डॉकोमेटन अगर अब अगर आपर करनी है उसके बाद यहां पर मैं आपको बता दू कि अगर आप जनरल के टेगरी है तो आपको तो 1,500 रुपी लगेगा यानि 1500 रुपी जर्नल EWS OBEC नॉन क्रीमी लेयर के कंडियेट है तो 1,400 रुपी लगेगा SCST, PWD और 3rd Gen रुपी लगेट है तो 800 800 रुपी आपको लगने वाला है ठीक है अब आपको एक registration form आएगा इस registration form को पूरा फिल करना है फिल करने के बाद application form फिर आपको document अप्लोड करना है फिर आपको लास्ट वर फाइला समिट करना है अपको यहाँ पर अपना form भरने के लिए अपना जो है capital अक्षर में आपको name लिखना है ध्यार रखे कि हाई स्कुल की mark sheet में जो name लिखना है वही बरियेगा गलत मत करना अपने father का name भरना है mother का name भरना है जो हाई स्कुल में लिखा है वही देन उसके वाद आपको अपनी date date of birth चूज करनी है जो भी आपकी date of birth है ठीक है date of birth चूज करने के बाद आपको यहाँ पर जो friends अपना जेंडर चूज करना है जो भी जेंडर आपका है ठीक है gender male female third gender जो भी है तो मैं आपर male कर रहा हूं nationality आपको Indian OCI foreign NRI जो भी है आप click करिएगा मैं Indian चूज कर रहा हूं identify time में क्या चूज करना है वो आप देखीगा यानि कि आपको यहाँ पर other card देना है मतलब मैं इसको यह एक देना होगा चाहे other card दे दो चाहे 12 का March seat with photograph advent card के साथ दे दो आपना election card passport रासन card with photograph चाहे जी दे दो चाहे आप यह नहीं है तो bank का passport with photograph के साथ दे दो अगर यह भी कुछ नहीं है तो any other ballot government identify जो भी government द्वारा authorized दे सकते हो तो मैं other card यहाँ पर दे रहा हूं other card के last के चार डिजिट आपको देने है धिहार रखेगा अधार card के last के चार डिजिट आपको देने है धिहार रखें नेश उसके बाद अपना present address और permanent address आपको fill करना है present address पे जो भी आपका village बगेरा है वो आपको यहाँ पर fill करनी है then उसके बाद यहाँ पर आपको यह optional है लोकलिटी अगर है तो डाल सकते है अन्यता यहाँ पर सहर कस्वा गाउं कुछ भी यहाँ पर डाली का city town village ठीक है तो मैं भी यहाँ पर बरेली चूज कर दे रहा हूं आप जो भी address आपका ह देन उसके बाद अपनी country चूज करें डेन आपको अपना इ attorney स्क चूज करना है इस header रहा हो और council इस पर OTP अए लिए जाते हैं तो mobile number plus email id यहाँ पर डालनी है और alternate mobile number कोई हो तो बो डालना है आपको contact number देन उसके बाद यहाँ पर आपको जो address यहाँ पर आपने डाला है यह अगर यह वाला address present address same और permanent address same है तो आपको same as the present address पर क्लिक करना है अगर same नहीं है तो यहाँ पर आपको address बरना होगा पूरा नया तो मेरा same है तो मैं इस पर टिक कर देता हूँ देन उसके बाद आपको password बरना है password बनाने के लिए आपको कम से कम 8 से 13 करेक्टर का password होना चाहिए आपको एक upper case alphabet यहाँ पर देना होगा और एक आपको कम से कम alphabet lower case में alphabet देना होगा एक numerical number देना होगा ठीक है यानि कि एक दू तीन चार कुछ भी आप दे सकते हैं उसके बाद बन special character देना होगा लाइक जिस तरह से add the rate ठीक है star end का percentage का option जो भी आप यहाँ देख सकते हैं इनम from password एक security question आपको देना होगा जिससे आप जब कभी password भूल जाते हैं तो password जब आप forgot password करोगे तो आपसे question पूछा जाएगा तो मैं यहाँ पर favorite question पर click कर देता हूँ आपकी जो भी security answer favorite book कौनसी हो यहाँ पर आपको बताना है ठीक है favorite book में आपको देना है जब आप password भूल जा आपको यहाँ पर जो capture दिया है security pin आपको यहाँ पर fill करना है तो मैं इसको fill कर देता हूँ देन उसके बाद आपको इसको submit कर देना है ठीक है जब आप submit पर click करते हो तो इस तरह का आपको आएगा कि review page आप review करें ठीक है registration final submit करना है registration आपको ठीक है तो registration करने के लिए आपको यहाँ पर जो है close करना है close करने के बाद आपके सामने कुछ चीश तरक आएगा ठीक है यह आएगा यहाँ पर आपके ऊपर detail आएगी जो भी detail आपने भरी होगी उसके बाद आपको यहाँ पर सभी पर टिक करना है कि मेरा यह सभी verified है मेरी सभी सही है ठीक है मैं जो भर रहा है ठीक है मैं आपको दिखा नहीं सकता है से कवाटी परबस के लिए ठीक है इसके ऊपर फॉर्म है आप ऊपर देखोगी तो फॉर्म आपको देखने को मिल जागा और उसमें कुछ गलती लगता तो एडिट रेश्टेशन फॉर्म पर क्लिक करना है आपको एडिट कर लेना है अन्यता अगर आपका सही है तो इसको फाइल सम्मिट कर लेना है देन आपको फाइल सम्मिट कर देना है फाइल सम्मिट करने के बाद आपको एस कर देना है देन फ्रेंट्स आप देख सकते हैं रेजिस्टेशन सचस्पुली कंप्लीट हो चुगा है यहाँ पर आपको लिख राए application form submit करना होगा application form भरने के लिए आपको यहाँ पर नीचे आप आप आएंगे तो आपको यहाँ पर application ID आपको मिलेगी application number complete application form पर click करना है आपको जैसी मैं इस पर click करूँगा उसके बाद आपके जब application form भरेंगे तो आपने जो registration time जो detail भरी थी अपना नेम जनमतित बगेरा rate of birth gender आपका mother father name वो सभी आ जाएगी nationality वगेरा आप आगे पूछा गया है कि राजी केंदर सासत पिरदेश जहां से बार्मी की परिक्षा आपने पास की है बार्मी कहां से qualify किया है किस state से किया है वो आपको फिल करना है ठीक है जिस भी state से आपना 12th past किया हो बो इ बैं लिटीट सीहां किए दे अगर नहीं है यहां और अपको चूरूस करना है तो मे आपसे में के अधिक सुर्ण जो है आगे देखना है यहां बोला गया है क्या आप नीट 2021 में ड्रेस कोड की विप्रीत प्रित्थागत पोसाग पहनने का इरादा रखते हैं कि नहीं यानि कि पूछा गया है आपर डू यू इंटेंड टू बियर कास्टोमरे ड्रेस कोंट देखी गाई हम पर सीधी सी बात यह है ज्यादा वीडियो बढ़ी करने मां कोई फायदा नहीं है अगर कहीं कहीं होता है कि परंपर होती है कई पर की हम नहीं करने के पाद आपको क्या करना है उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को भी लेगा के लिए आवेजन करना है एप्लाई फॉर तो एप्लाई फॉर क्या इम नीट है हमारा ठीक है यानिकि नेशनल इलिजबिल्टी कम इंट्रेस्ट है तो इसको ऐसी रहनी देना है प्रिशन का मार्द्यम आपको पेपर जो करना है वो किस मोड में करना चाहते हैं ठीक है इंगिलिस हिंदी असाम बंगाल गुजराती, कनाड़ा, मराथी, उडिया, तैलगू, तमिल, उर्दू, मलियालाम, पंजाबी तेने लेंगिज में आपके एक्जाम आएगा तो जिस लेंगिज में आप करना चाहते हैं लेकिन इंग्लिस में सभी को रहेगा अगर आप हिंदी कर देते हैं क्लिक तो हिंदी क्लिक करेंगे तो हिंदी भी आएगी और इंग्लिस भी आएगी इंग्लिस सभी के में आएगी चाहे आप उडिया करते हैं असाम बंगाली गुजराती कुछ भी वासा करते हैं आपको उस वासा में आएगा और प्लस इंग्लिस में तो आएगा या ठीक है उसके बाद किस स चूज करने के बाद आप जो बिदेश में कौन से जगह पर किस city में उप लेक्जाम देना चाहते हैं तो पूँआ आप चूज कर दीजिएगा तो मैंने याप डबल कर दी आगरा अलेगर कर दीजिएगा जो भी आप करना चाहते हैं कर सकते हैं तो यह आपको चूज करना है जहां भी आपको पंपाटेबल लगता है जहां आपको लगता यह पास होगा हम पहुंच जाएंगे आराम से वहाँ आप इसको चूज करें अपनी एकजाम सिटी एंड इस्टेट देन उसके बाद आपको यहां पर जो है अपनी यहां पर अपनी जो है आपको 12 का देना हुआ कि किस उत्तीड किये आपने की नहीं किये है तो आप माली जीगा आपने क्वालिफाई कर रखा है 12 तो पास करिएगा और किस बर्स में आपने क्वालिफाई किया है वह आपको यहां पर जो भी बर्स आ मैं आपको बता दूं में कहसे तरह से आपको तो देखे यहां फ्रेंस कोड बन किसको देखना है करना धू got नगे कहने की लिए आपको करना है जो अभी क्वालिफाइं नहीं किये मतलब अभी एक्जाम दिये वह आला अभी नोने 12th pass किया हो लेकिन उनका result बगर है नहीं आया हो तो code बनी उसकरना है then उसके बार code to किनको उसकरना है code to उनको उसकरना है जो pass कर चुके है ठीक है उनको उसकरना है और यहाँ पर द्यार रखें कि यहाँ पर बोला गया है कि जो open school या as private candidate है वो not eligible होंगे ध्यार रखें not eligible for appear for the national eligibility कम interest है ठीक है then उसके बार यहाँ पर next code 3 किनको उसकरना है the intermediate pre-degree examination in science of an Indian university board और other recognized examination board physics, chemistry, biology, biotechnology, ठीक है then उसके बाद code 4 किनको उसकरना है pre-professional, pre-medical examination with physics, chemistry, biology, and English after passing either the higher secondary examination on the pre-university and the equivalent examination ठीक है then इससे आप पढ़ सकते हैं 5 then उसके बाद 6 उसके बाद 7 ठीक है तो आप यह उसकरना है आपको उसके बाद friends अगर मैं form की बात करूँ तो आगे form पर आते हैं form के लिए आपको यहां पर अपना code उसकरना होगा माली जीगा आप qualify कर चुके हैं qualify करने के लिए यहां पर माली जीगा मैंने 2020 डाल दिया है इसलिए यहां पर 2000 code बन नहीं आ रहा है लेकिन यहां पी देखेगा मैंने pass लिख दिया है अगर आप API लिखेंगे तो code बना जाएगा ठीक है तो मैं code 2 यहां पर लिख देता हूँ then उसके बाद आपको schooling area क्या है urban है क्या है वो आपको यहां पर डाल देनी है school type private है क्या है वो आपको भर देना क्या है और बरवाच चला जाता है और किस state में आपने किया है किस district में आपने pass किया है आप अपना board चूज करिएगा percentage more मा करना चाहते है या CG PA मा करना चाहते है वो आपको percentage मा करना चाहता हूँ इसके बाद आप अपना total marks लिखएगा कि total marks कितने मैं से कितना था यहां पर आपको अपना marks लिखना है जो भी आपका marks रहता हो इसके बाद आपको percentage यहां पर लिखती है जितनी भी percentage आपकी निकल करा जाएगी इस पर जैसी आप किलिक करोगे रॉल नमबर आपको लिखना है जो भी आपको रॉल नमबर है रॉल नमबर लिखने के बाद आपको अपना college का name लिखना है ठीक है college का name लिखने के बाद आपको यहां पर next आगे क्या करना है अपना school का pin call लिखना है ठीक है तो आपको क्या करना होगा इसको close करना होगा आपका name ठीक है यह सभी आपने सही बराया है इसको tick करें कि आप यह declaration दे रहे हैं माल लीजेगा कि हम यह बिल्कुल सही बरें है कि submit करना चाहते हैं अगर कुछ गलती हो गई तो बात में submit नहीं होगा correction जब आपकी window open की जाएगी आप तारीक से तभी आप सभी कर पाऊगा ठीक है तो चली कि मैं yes कर देता हूं यहाँ पर तो जैसे मैंने yes पर किलिक किया तो आप देख सकते हैं registration green हो गया application green हो गया तो मेरा यह complete ऊचका है registration form और application form दोना अब आपके दो option और बच्चे है किवल आपको upload document करना है और incomplete जो दिखा रहा आपका fee payment ठीक है तो यहाँ पर आपको किलिक करना है अब आपको next step क्लिक करना हो कि हुआ होगा डुकामिट अप्लोकाड़ करने के लिए आपको upload document पर क्लिक करना होगा अगर आप edit एप्डिकेशन fonm पर क्लिक करते हैं तो edit पर जैसरी किलिक करेंगे तो आप अप एप्लिकेशनandom form में अभी वी edit कर सकते हैं अगर आपको लगता हम कुछ गलत है तो edit कर सकत अगर अनिता नहीं है तो अप्लोड डोकुमेंट पर क्लिक करना है अप्लोड डोकुमेंट पर जैसे क्लिक किया उसके बाद आपका नेम और एप्लिकेशन आईडी यहां पर लिखा हुआ मिल जागा है सिकॉर्टी परपस के लिए मैंने उसको छुपा दिया है आपको अब य अप्लिकेशन फर्म के लिए अपना फोटो किछ बालें रिसेटली फोटा होने चाहिए नया फोटो होने चाहिए महीने दो महीने पराना होगा चल जाएगा लेकिन ज्यादा पराना नहीं होना चाहिए आपका जो बैक्ग्राउंड हो वाइट कलर का होना चाहिए धियार र format में देन उसके बाद आपका left hand thumb impression आपको देना है यह 10-200 kb के बीच होना चाहिए यहाँ पर आपको choose file पर करके इसको सभी को submit कर लेना है देन उसके बाद आपको signature upload करने हैं 4-30 kb के बीच एक postcard size photo लेना है 10-200 kb के बीच इस अभी submit करेंगे जैसे आप इस पर choose file पर करके submit करते जाएंगे आपर आपका so होता जाएगा complete upload यहाँ पर so होता जाएगा नहीं आया हो तो आप मेरे से टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं चैनल मर कमेंट करके वीडियो को नीचे पूछ सकते हैं मेरी mail id लिख लो info info.technicalhindigrooji जाकर के टेलीग्राम पर search करना वहाँ पूछ सकते है ठीक है आप पीस payment करी लेंगे अगर फीस payment में भी दिक्कत आ रही हो तो बता देना मैं उसके ऊपर भी आपको वीडियो आगे बता दूगा कि कैसे फीस payment करनी हो भी ठीक है अलाकि मैं अपना फॉर्म नहीं बरना था लेकिन बस मैंने आपके लिए भरने के लिए बता दिया कि कैसे आपको फॉर्म बरना होगा इसके रिजाडिंग और कोई content वगरा की query वगरा हो comment box में पूछ ले मिलते नेक्स वीडियो में आगे कोई update के लिए जब को update आएगा त करना चाहती हूं तो उस पर मुझे जरू फॉलो करिएगा तो धन्नमा दोस्ते वीडियो दें के लिए मिलते नेक्स वीडियो में अगले update के साथ